बावत सिद्धिकी की हत्या के बाद माया नगरी में हड़कम मचा हुआ है हत्या की जिम्दारी लॉरेंस बिश्णोई गैंग ने ली है साथी सल्मान खान को एक बार फिर से निशाने पर ले लिया है अब सवाल यही है कि क्या इस मडर के जरिये लॉरेंस बिश्णोई गैंग ने सल्मान को एक बड़ा मेसेज भीजा है वहीं इस हत्याकान का यूपी से भी कनेक्शन जुड़ चुका है दरसल हत्याकान को अंजाम देने वाले दो शूटर बहराईच के रहने वाले हैं दिखाते हैं आपको जेल से आया ओडर बाबा सिदिकी का मडर लॉरेंश बिश्णोई गैंग निली हत्या के जिम्मिदारी बाबा सिदिकी की हत्या का यूपी से जुड़ा कनेक्शन मुंबई के बांद्रा के खेरवाड़ी सिगनल का इलाका शनिवार रात करीब साड़े नौ बजे की तरतरा हट से दहल उठा था एंसीपी अजीत पवार गुट के नेता बाबा सिदिकी अपने बेटे और कॉंग्रस विधाक जिशान सिदिकी के ओफिस से बाहर निकले थी तभी आटो से तीन शूटर बाहर आए और एका एक अंधा दूंद फाइरिंग शुरू कर दी तीनों शूटर्स ने मूर पर रुमाल भांदा था शूटर्स ने दो अत्या धुनिक आटोमेटिक पिस्टिल से छे राउंड फाइरिंग की फारिंग के बाद खेरवाडी सिग्नल इलाके में हड़ कम पमच गया थोड़ी देर के लिए यहां अफ्रत अफरी का माहूल हो गया बाबा सिद्की को तीन गोलिया लगी दो गोलिया उनके पे और एक सीने को पार कर गई दो गोलिया उनकी कार पर भी लगी एक कोली साथ में मौजूद शक्स को भी लगी बाबा सिद्की को तुरंत लीलावती अस्पताल में भड़ती कराया गया जहां डॉक्टर्स ने देर रात के साड़े 11 वजे उनकी मौत की पुष्टी कर दी मडर की प्लानिंग जेल में बैठे खुंखार गैंग्स्टर लॉरेंश विस्नोई ने रची थी और उसके बाद उसने अपने गुर्गों को काम पर लगाया गुर्गों ने प्लानिंग के मुताबिक काम को अंचाम दिया और बाबा सिद्की का काम तमाम कर दिया मडर के बाद लॉरेंस गैंग ने पेस्बुक पोस्ट कर मडर की जिम्मेदारी लिए लॉरेंस ते पोस्ट में लिखा सल्मान खान हम ये जंग नहीं चाहते थे पर तुमने हमारे भाई का नुकसान करवाया आज जो बाबा सिद्की के शराफत के पुल बांध रहे हैं एक टाइम में दाउद के साथ मको का एक्ट में था इसके मरने का कारण अनुष्थापन और दाउद को बॉलिवूर राजनिती प्रॉपर्टी डीलिंग से जोड़ना था हमारी किसी से कोई दुश्मनी नहीं है पर जो भी सल्मान खार और डाउद गैंग की हेल्प करेगा अपना हिसाब किताब लगा के रखना हमारे किसी विभाई को कोई भी मरवाएगा तो हम अपनी प्रतिक्रिया जरूर देंगे सूत्रों के मताबिक गिरफतार आरूपियों ने खुलासा किया कि उन्होंने बाबा से दिकी के घर की और ऑफिस की पहले ही रेकी कर ली थी शूटर्स ने ये भी बताया कि उन्हें मरडर के लिए एडवांस मेरा कम मिल चुकी थी साथे कुछ दिन पहले ही एक आर्म्स डीलर ने कुरियर एजेंट की मतस्ति पिस्टिल के डिलिवरी दी थी इस पिस्टिल के लिए भी पहले ही पैसे दिये जा चुके थे यारी मरडर के पहले से पुक्ता प्री प्लानिंग की गई थी इस सत्यकान का कनेक्शन यूपी से भी जुड़ा है क्योंकि सत्यकान को अंजाम देने वाले दो आरूपी बैराईच के कैसर गंजिलाके के गंडारा के रहने वाले हैं ये दोनों पुड़े में कबार का काम करते थे इस अत्यकार में दोनों का नाम आने के बार उनके घर के बाहर भारी संख्या में पुलिस पोर्स लगाई गई है पुलिस दोनों के परिजुनों से पूछ ताच कर रही है इन दोनों में एक कारोपी धरमराज को मुंबई पुलिस ने गिरफतार कर लिया है अब इस अत्यकार में इसी गाउं के शीवा का नाम भी सामने आया है विलाज शीवा अभी परार है पुलिस लगातार उसकी तलाश में जुटी है हम इस समय खड़े हैं उन्हीं यूकों में से एक यूवक सिवा गौतम के घर पर जिसकी तलाश पुलिस को अभी जारी है धरमराज को और हर्याना के करनेल सिंग को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है लेकिन जो सिवा गौतम है उसकी तलाश में अभी भी मुंबई पुलिस और तमाम टी में जुटी हुई है हम उसी सिवा गौतम के घर पर हैं आप देख सकते हैं यह सिवा गौतम का घर है और यह गाओं है यह फूस का छपपर है जहां पर बताया जा रहा है कि सिवा गौतम का घर है और यह सिवा गौतम 18-19 साल का एक लड़का है जो की पूने में भंगार यानि कबाल का काम करने के लिए गया हुआ था जिसके बाद में अब यह सूचना मिल लई है कि इतने बड़े मडरकांड में उसका नाम सामने आया है सिवा की माह हमारे साथ हैं जानते हैं उनसे क्या कहना है उनका क्या नाम है आपका सुमन जी आपके बच्चे का नाम आया है 18-19 साल का लड़का था इसका नाम आया है वहाँ पर बाबा सिद्धी की नाम के एक बड़े नेता थे बड़े बड़े नाम के व्यक्ति थे उनके मडर में उसकी संलिपना में उसका नाम आया है क्या कहना चाहेंगे कि हरी ज के दुकान पर भंगाड के काम करता है यह हम का मालूम है किन पर काम करता था कितने साल से यह पूर्णे में काम करने जाता अब तो रहां तीन साल से अफसले तो वह ली कही कि कि यहां पर भी कुछ जगलेलू किसम का लड़का था क्या लग रहा है कि उसकी सनलिपता लग रही है आपको किस तरीके का लड़का था अब हम हुआ के भाल का बताई पे भी भाई अब घर कर जाने तरह है कि हमेरे साथ थे हैं तो यह मेर के कर रहा है अब हुआ के बाद हम ना बताई पे भी भाई या वहीं आरोपियों के घर पर बुल्डोजर की कारणरवाई का अंदेशा जताया जा रहा है शूटर धर्मराज कर्शाप और शीवा गौतम के प्रापर्टी की जाश्तुरू हो गई है राजस्विभाग के लेकपाल प्रापर्टी के आकलन में जुटे हैं माना जा रहा है कि मुंबई पुलिस की क्राइम ब्रांच के कान खड़े हो गए पुलिस को शक्क है कि क्या सलमान खान से नजदी क्या कहीं बाबा सिदिकी की मडर की वज़ा तो नहीं ये शक इसलिए भी घहरा गया है कि कुछ समय पहले सलमान खान के अपार्टमेंट के बाहर पायरिंग हैं टीम न्यूज से न्यूज नेशन अब वाट्सेप पर खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यूर कोड को स्कैन करें